श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री वल्लभाधीश की जय। चौरासी वैष्णवन की varta. jaishrikrishna. त्रियालीसवें वैष्णव एक क्षत्राणी वार्ता प्रसंग एक। सो चरखा काते सूत बेचे, तामे ते दोई पैसा न्यारे धरे। यों करत जब कछु पैसा भेले भये तब दिन दस बारह की बाल भोग की सामग्री करी राखी। तब घी खांड लाई मेंदा छानी के लाडू करे। पाछे एक हांडी भरी मुंह बांधी के मंदिर में छीका पर धरियो। मन में विचारियो जो दिन दस बारह को तो बाल भोग करन सो निश्चिंत भई, सो राजभोग सो पहुंची अनोसर कराई महाप्रसाद ले चरखा कातन बैठी। तब श्री आचार्य जी की कानी ते श्री ठाकुर जी सिंहासन पर सो उठी छीका पर ते लाडू की हांडी उतारे। पाछे सिंहासन पर लेके बैठे। हांडी में से हांडी में ते निकासी के लाडू आरोगन लागे। सो मंदिर में हांडी को आहट होन लागियो। तब वह क्षत्राणी ने मन में विचार कियो जो मंदिर में हांडी को शब्द होते हैं, सो सामग्री के हांडी में मूसा बिलाई तो न लागी होई। यह विचारी के हरवे सो मंदिर के किवाड़ खोली भीतर जाई देखे तो श्री ठाकुर जी हांडी सिंहासन पर लिए बैठे हैं, वामे ते लाडू अरोगत हैं। यह देखी के वह क्षत्राणी छाती कूटन लागी, कहे यह सामग्री तो आपू ही के लिए करी हती दिन दस बारह की, सो आजू ही अरोंगे सब। तब श्री ठाकुर जी कहे तू इकठोरी करी के सामग्री निश्चिंत भे के बैठी दस बारह दिन को, सो मोको तो नित्य नई ताजी हुई सो भावत हैं, बासी सामग्री कौन काम की। तब वह क्षत्राणी दंडवत करी विनती किए, महाराज मैं चूकी जो ऐसी करी, अब नित्य ताजी करूंगी, आलस्य न करूंगी। तब ते वह क्षत्राणी नित्य नई सामग्री करी के धरन लागी। भाव प्रकाश। और श्री ठाकुर जी सगरी सामग्री याते अरोगे जो नित्य सामग्री नई करीवे के आरती रहे, जो निश्चिंत रहेंगी तो मन को निरोध न होएगो, मन जहाँ तहाँ भटकेगो, ताते अरोगे सब। और यह वैष्णव को जताए जो बासी सामग्री काम की नाही, ताजी नित्य नौतन अति प्रिय है। और वह क्षत्राणी ने छाती याते कूटी जो यह पुष्टि मार्ग की मर्यादा है, जो वैष्णव भोग धरे सो श्री ठाकुर जी अरोगे। सो श्री ठाकुर जी ने मर्यादा छोड़ी, सामग्री आप ही अपने हाथ सो अरोगे, तो कहूँ मोको न छोड़े। मर्यादा जैसे छोड़े तैसे मोको छोड़े तो अनर्थ होई। और यह भाव है जो श्री ठाकुर जी आपू लेके अरोगे तामे सेवा सिद्ध न भई। मोसो आज्ञा करते मैं अपने हाथ सो धरती तो मेरे हाथ सो फल हो तो मेरी सेवा गई। सो सेवा के लिए छाती कुटी काहे ते जो सामग्री श्री ठाकुर जी के लिए करी हती सो श्री ठाकुर जी अरोगे, तामे तो प्रसन्न होई सो छाती कूटी, सेवा गई ताके लिए। और यह वार्ता में यह जताए जो सामग्री श्री ठाकुर जी के लिए विचार के करिए तो श्री ठाकुर जी प्रीति सो आरोगे। जो और मनोरथ किए जो लोगन को समाधान करनो है, हमको यह वस्तु बहुत भावत है इत्यादि भाव होई तो दृष्टि सो अंगीकार करे, परंतु प्रसन्न होई के न आरोगे। ताते श्री ठाकुर जी के भाव सो सामग्री करनी। सो वह क्षत्राणी श्री आचार्य जी की कृपा पात्र भगवदीय हती। इनकी वार्ता कहाँ ताही कहिए।
vallabh vaishnav सदा सुहागी, जो श्री vallabh शरणे आवे सो पूरण बड़ भागी। गल तुलसा की माला सोहे, भाले तिलक रसाला। तापर vallabhi मुद्रा सोहे, मुख बोले गोपाला। तन मन धन vaishnav पर वारूं, गाऊं श्री गिरधर लाला। आज सभा में पूर्ण रहत हैं सूरदास नंद लाला। vallabh vaishnav सदा सुहागी।
jaishrikrishna.